ओके, तो आज का आपका टॉपिक है metal ion indicator. Metal ion indicator को आज डिटेल स्टडी करने वाले हैं अपन, साथ में उसका देखेंगे classification. ठीक है, तो लेक्चर को ध्यान से सुनना, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर है। और किसी ने अगर पुराना लेक्चर नहीं देखा complexometric titration का, तो मैंने प्लेलिस्ट के लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहां से जाके देख सकते हो। और अगर किसी को नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो मैंने टेलीग्राम की लिंक भी जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहां से जाके मुझे मैसेज करके डाउनलोड कर सकते हो। तो चलो शुरू करते हैं आज का टॉपिक metal ion indicator और उसका classification. तो देखो, metal ion indicator होता क्या है। Metal ion indicator कुछ भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ऑर्गेनिक डाइज है जो कि डिफरेंट डिफरेंट कलर देती है। ठीक है, जब ये बाउंड स्टेट में होती है, मतलब किसी के साथ अटैच होता है metal ion indicator, तो अलग कलर देता है, और जब ये फ्री स्टेट में होता है, मतलब किसी के साथ अटैच नहीं होता, तो ये डिफरेंट कलर देता है। ठीक है, तो अलग अलग कलर देता है metal ion indicator. और metal ion indicator होता क्या है, सिंपली एक ऑर्गेनिक डाई है जो कि डिफरेंट डिफरेंट कलर देती है। जब वो किसी के साथ अटैच होती है तो डिफरेंट कलर देती है, और जब वो फ्री फॉर्म में होती है तो डिफरेंट कलर देती है। ये अपन ने लास्ट लेक्चर में भी देखा था। ठीक है, अब देखने वाले हैं अपन important properties of metal ion indicator. कौन कौन सी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए metal ion indicator में। तो देखो, इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ स्टार्ट करने से पहले एक नज़र अपन लास्ट लेक्चर के ऊपर देख लेते हैं, क्योंकि लास्ट लेक्चर में अपन ने क्या देखा था वह ज़रूरी है यहाँ पे रिकॉल करना। ठीक है, तो जिसने नहीं देखा लास्ट लेक्चर वो भी ध्यान से सुनो, आपको समझ में आ जाएगा। देखो, अपन ने बोला metal ion indicator, मतलब ये metal ion ये इंडिकेटर दोनों मिला के बना रहे हैं metal ion indicator. ठीक है, पर ये जो metal ion indicator का बॉन्ड होता है ना, ये वीक होता है, कमज़ोर होता है। ठीक है, कैसा होता है? वीक होता है, कमज़ोर होता है। ठीक, जब यहाँ पे मैं टाइट्रेंट ऐड करना शुरू करूँगा तो यहाँ पे क्या होगा, जैसे मान लो मैंने टी, टी मतलब टाइट्रेंट, टाइट्रेंट मैंने ऐड करना शुरू करा, तो ये metal ion indicator दोनों ने बॉन्ड बना रखा था, पर जैसे ही टाइट्रेंट आया, ये metal ion क्या बोलता है इंडिकेटर को कि इंडिकेटर तू जा, मैं तो टाइट्रेंट के साथ अटैच होऊंगा। ठीक है, metal ion ने किसको बोला, इंडिकेटर को, कि इंडिकेटर तू जा, टाइट्रेंट आ रहा है, मैं तो उसके साथ अटैच होऊंगा। तो यहाँ पे क्या हो जाता था कि इंडिकेटर निकल जाता था और ये metal ion जो है टाइट्रेंट जो आता है उसके साथ अटैच हो जाता था। ये अपन ने लास्ट लेक्चर में देखा था, यही था complexometric titration. ठीक है, तो अब अपन देखने वाले हैं important property of metal ion indicator, और ये मैंने क्यों समझाया ये आपको जल्दी पता लग जाएगा। ठीक है, तो देखते हैं प्रॉपर्टीज़। तो देखो, अगर इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ की मैं बात करूं metal ion indicator की, तो वो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल होना चाहिए, क्योंकि metal ion indicator कैसा होना चाहिए, स्टेबल, तो इट शुड बी स्टेबल. ठीक है, दूसरा, metal indicator कॉम्प्लेक्स जो है लेस स्टेबल। मैंने अभी आपको बताया कि मेटल और इंडिकेटर दोनों का जो कॉम्प्लेक्स बन रहा था वो लेस स्टेबल था, जब टाइट्रेंट आ रहा था तो इंडिकेटर निकल जा रहा था। ठीक है, तो यहाँ पे देखो मेटल ईडीटीए कॉम्प्लेक्स, अपन टाइट्रेंट का एग्जांपल बोले तो ईडीटीए होता है, या फिर आप इसकी जगह टाइट्रेंट लिख सकते हो।
ठीक है, मेटल टाइट्रेंट कॉम्प्लेक्स या फिर बोल लो मेटल ईडीटीए कॉम्प्लेक्स, क्योंकि टाइट्रेंट का ही एग्जाम्पल है ईडीटीए। ठीक है, टाइट्रेंट बोल लो, लिगेंड बोल लो, लास्ट लेक्चर में अपन ने देखा था। तो इस लाइन का मतलब क्या है कि metal indicator कॉम्प्लेक्स जो होता है वो लेस स्टेबल होना चाहिए, और जो मेटल ईडीटीए कॉम्प्लेक्स या फिर बोल लो मेटल और टाइट्रेंट का जो नया कॉम्प्लेक्स बना था ना, वो मोर स्टेबल होगा। यहाँ पे मैंने आपको बताया था देखो कि metal indicator का जो वीक था, फिर जैसे ही टाइट्रेंट आया इंडिकेटर निकल गया यहाँ से, और टाइट्रेंट और metal ion दोनों ने बॉन्ड बना लिया। अब ये जो नया बॉन्ड बना ये स्टेबल है, और जो इंडिकेटर निकला इसके साथ बॉन्ड बना रखा था वो लेस स्टेबल था, इसलिए इंडिकेटर निकल गया। ठीक है, ये बात आपको क्लियर हुई, सेकंड पॉइंट आपको क्लियर हुआ। तो देखो थर्ड पॉइंट काफ़ी इजी है, ऐसे याद रखो आप इसको, जैसे आप और आपका फ्रेंड जो है फ़ोटो क्लिक करवाने गए, अब आपके फ्रेंड ने आपको बोला कि यार मेरा फ़ोटो अच्छे कॉन्ट्रास्ट में क्लिक करना, मैं अच्छे से दिखना चाहिए, मैं ब्लर नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो आपके फ्रेंड ने आपको बोल दिया, अब आप अच्छे से फ़ोटो क्लिक करोगे, उसका कॉन्ट्रास्ट प्रॉपर रखोगे, ब्राइटनेस प्रॉपर रखोगे। तो वैसे ही यहाँ पे metal indicator कॉम्प्लेक्स के जो कॉन्ट्रास्ट है वो इतने अच्छे होने चाहिए कि अपन को वो ईजिली ऑब्जर्व हो जाए metal indicator का कॉम्प्लेक्स। क्या कहना चाह रहा हूँ मैं कि contrast between metal indicator complex should be sufficient, इतना तो होना ही चाहिए कि हम उसे इजीली ऑब्जर्व कर सके, इजीली देख सके। आप आपके दोस्त का फ़ोटो इतना अच्छा तो खींच ही सकते हो, क्लिक कर ही सकते हो कि अच्छे से वो दिख जाए। ठीक है, तो देखो फोर्थ पॉइंट क्या कह रहा है कि indicator must be sensitive to metal ion concentration. इसका मतलब मैं आपको समझाता हूँ। देखो यहाँ पे, जैसे यहाँ पे इंडिकेटर है और यहाँ पे हल्का सा metal ion कंसंट्रेशन है, तो हमारा इंडिकेटर को पता लग जाना चाहिए कि metal ion की कंसंट्रेशन प्रेजेंट है। हमारे इंडिकेटर जो है वो सेंसिटिव होना चाहिए। किसके प्रति सेंसिटिव होना चाहिए? metal ion की कंसंट्रेशन के प्रति। ठीक है, प्रति ज़्यादा हिंदी हो गई पर चलेगा इतना कि metal ion की कंसंट्रेशन को इजीली डिटेक्ट कर ले हमारा इंडिकेटर, इतना सेंसिटिव होना चाहिए हमारा इंडिकेटर। तो ये थे important property of metal ion indicators. अब अपन देखने वाले हैं इसके classification. देखो classification इतना इंपॉर्टेंट होता नहीं है, एग्जाम में भी आपको कम ही पूछा जाता है। ठीक है, तो आपको सिर्फ नाम नाम याद रखना है यहाँ पे। जैसे अगर मैं बात करूँ classification की on the basis of chromophore, chromophore मतलब कलर देने वाले ग्रुप्स। ठीक है, तो क्रोमोफोर ग्रुप्स के बेसिस पे अगर मैं क्लासीफाई करूँ इनको, तो एग्जांपल दूंगा मैं हाइड्रोक्सी एजो कंपाउंड, जिसका एग्जांपल है मॉडर्न ब्लैक टी और सोलोक्रोम डार्क ब्लू। सर ये क्या बोले जा रहे हो, देखो आराम से सुनो क्या बोल रहा हूँ मैं, classification कर रहा हूँ किसके बेसिस पे, on the basis of chromophore group, ऐसे ग्रुप जो कि कलर देते हैं। ठीक है, जब मैंने क्लासीफाई करा तो मैंने देखा यार एक कंपाउंड दिख रहा है हाइड्रोक्सी एजो कंपाउंड जो क्रोमोफोर ग्रुप में आ रहा है। ठीक है, और हाइड्रोक्सी एजो कंपाउंड में एग्जाम्पल आ रहे हैं जैसे मॉडर्न ब्लैक टी। ठीक है, तो ऐसे याद रखो इसको, नए ज़माने के काले लोग, मॉडर्न ब्लैक टी, जैसे आपको याद रखना है रख सकते हो आप। ठीक है, सोलो क्रोम डार्क ब्लू, अब पबजी में होता है सोलो मोड, ठीक है, तो सोलो और गूगल क्रोम है ही सही, क्रोम डार्क ब्लू तो आप याद रख ही लोगे, ठीक है। तो इस तरह से एग्जाम्पल याद करने की कोशिश करना आप। देखो अगला classification देखते हैं किस बेसिस पे है। तो देखो यहाँ पे सेकंड किस बेसिस पे दे रखा है, फिनोलिक कंपाउंड। फिनोल तो सुना होगा आपने, है ना, उसी के पीछे आईसी लगा दो, फिनोलिक, ठीक है। और दूसरा है हाइड्रोक्सी सब्सटीट्यूटेड, हाइड्रोक्सी को सब्सटीट्यूट किया, हाइड्रोक्सी सब्सटीट्यूटेड ट्राइफिनाइल, तीन फिनाइल मीथेन कंपाउंड, कुछ भी नहीं है, हाइड्रोक्सी सब्सटीट्यूटेड तीन फिनाइल ट्राइफिनाइल मीथेन कंपाउंड। तो इस तरह से आपको नाम याद रखना है, एक तो फिनोलिक कंपाउंड, एक हाइड्रोक्सी से सब्सटीट्यूट किया और ट्राइफिनाइल है और मीथेन कंपाउंड है। तो इस तरह से आप पूरा नाम याद रख सकते हो। अगर मैं इसके एग्जाम्पल देखूं तो आपको कैसे याद रखना है, देखो ऐसे मजाक में मैंने ट्रिक बना रखी है। देखो जाइलिनॉल ऑरेंज, इसको कैसे याद रखोगे, जाली नारंगी, ठीक है, <laughs> ऐसे बोल सकते हो आप, तो जाइलिनॉल, ठीक है। दूसरा है मिथाइल थाइमोल ब्लू, ये तो याद हो ही जाएगा, सिंपल सा है, मिथाइल पढ़ाई है, ब्लू आता ही है, थाइमोल ही तो जोड़ना है, ठीक है। तो दूसरा हो गया फिनोलिक कंपाउंड, या फिर आप बोल लो hydroxy substituted triphenyl methane compound, जिसका एग्जाम्पल है जाइलिनॉल ऑरेंज और मिथाइल थाइमोल ब्लू। अब देखते हैं थर्ड। तो देखो थर्ड में दे रखा है compound containing amino methyl dicarboxy methyl. क्या बोलोगे, अमाइनो मिथाइल डाइकार्बोक्सी मिथाइल। एक बार और बोलो, अमाइनो मिथाइल डाइकार्बोक्सी मिथाइल, ठीक है। तो ऐसे कंपाउंड जो कि amino methyl dicarboxy methyl group को रखे, जैसे अगर मैं एग्जांपल की बात करूं तो अली, ठीक है, जरीन, जरीन खान है, ठीक है, तो अली जरीन, ठीक, फ्लोरीन तो पीरियोडिक टेबल में है ही सही, और ब्लू अपने को आता है, तो एली जरीन फ्लोरीन ब्लू, ऐसे आपको याद रखना है, रख लोगे, बड़ा इजी हो गया अब, ठीक है। अब अपन देखने वाले कुछ मिसलेनियस एग्जाम्पल्स। तो देखो मिसलेनियस में सबसे पहला कंपाउंड आपको दे रखा है डाइफिनाइल कार्बेजोन म्यूरेक्साइड, ठीक है। आप इसको ऐसे याद रख सकते हो, डाइफिनाइल मतलब दो फिनाइल, कार्बेजोन मतलब ऐसे याद रख लो कि कार्बन का जोन, याद करने में आसानी होगी, डाइफिनाइल कार्बेजोन म्यूरेक्साइड, ये आपका पहला कंपाउंड है मिसलेनियस में। अगर इस कंपाउंड के एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं तो एग्जाम्पल है सोलोक्रोम ब्लैक टी, जो कि एक फ्री इंडिकेटर है जिसका कलर होता है ब्लू। तो अभी तक क्या बोला मैंने कि मिसलेनियस में पहला कंपाउंड है डाइफिनाइल कार्बेजोन म्यूरेक्साइड, उसके एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं तो सोलोक्रोम ब्लैक टी, जो कि एक फ्री इंडिकेटर है और ब्लू कलर का होता है या फिर ब्लू कलर देता है, ठीक है। ये बात आपको क्लियर हुई। अब आप सोच रहे होंगे सर कितना अजीब अजीब नाम है, solochrome black tea, diphenyl carbazone murexide, तो दो तीन बार रिपीट करोगे ना तो याद हो जाएगा, ठीक है। अब अपन देखने वाले हैं इसकी स्ट्रक्चर, ठीक है, कि सोलोक्रोम ब्लैक टी जो कि एक फ्री इंडिकेटर है तो वो फ्री फॉर्म में कैसा दिखता है और जब metal ion उससे अटैच हो जाता है तो वो कौन सा कलर देता है और कैसा दिखता है। तो बड़ी सिंपल स्ट्रक्चर है, तीस सेकंड में याद कराता हूँ, चलो देखते हैं।
तो देखो सोलोक्रोम ब्लैक टी की स्ट्रक्चर में आपको बेंजीन बनाने हैं, ठीक है। चार बेंजीन बनाने पड़ेंगे, दो को तो बिठा दो आराम से और दो को खड़े बेंजीन बनाने हैं, ठीक है। इस तरह से आप बनाओगे। अब उसके बाद आपको क्या करना है, एक तरफ आपको अटैच करना है एस ओ थ्री माइनस और एक तरफ एन ओ टू। कुछ नहीं करा मैंने, दो बेंजीन है जिसको ऐसे बैठा रखा है मैंने, एक तरफ एस ओ थ्री माइनस एक तरफ एन ओ टू। अभी तो कुछ जादू वगैरह नहीं हुआ, ठीक है। यहाँ पे अटैच कर रखा है ओ एच, ठीक। अब बीच में ऐसे याद रखो आपको लगाना है नल, और नल कैसा लगाना है, स्ट्रॉन्ग लगाना है, डबल बॉन्ड वाला लगाना है। ये दोनों नाइट्रोजन जो है कनेक्ट होते हैं डबल बॉन्ड से, आप ऐसे याद रखो नल, तो आप फटाफट कनेक्ट कर लोगे। तो अभी अपन ने दो बेंजीन बनाई है इस तरह से, यहाँ पे एस ओ थ्री माइनस, यहाँ पे एन ओ टू और यहाँ पे ओ एच लगा रखा है। यहाँ पे लगा रखे हैं नल, और नल में डबल बॉन्ड है, अच्छे वाले नल है, क्वालिटी वाले नल है, ठीक है, मतलब नाइट्रोजन लगा रखे हैं, सीधी सी बात। यहाँ पे आपको सीधी बेंजीन बना रखी है और यहाँ पे ओ एच है, तो इसके देखा देख अपन ने यहाँ पे भी ओ एच लगा दिया, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर होती है सोलोक्रोम ब्लैक टी की। अब क्या होगा ध्यान से देखना, जब metal ion आएगा तो यहाँ से ये हाइड्रोजन चला जाएगा और यहाँ पे देखो अब क्या होगा। आपको ये नहीं बोलेगा कि सर वही होगा जो मंजूर खुदा होगा। देखो मंजूर खुदा तो होता ही है, अपन अभी स्ट्रक्चर बना रहे हैं, ठीक है, मजाक मस्ती नहीं। तो देखो यहाँ से हाइड्रोजन हटेगा, यहाँ से भी हटेगा, इस ओ एच में से भी हटेगा, इसमें से भी हटेगा, ठीक है। और यहाँ पे आ जाएगा एम मेटल, ठीक है। सब कुछ सेम है, पूरी स्ट्रक्चर सेम है ए टू जेड, सिर्फ यहाँ पे एम लगा दिया, यहाँ से हाइड्रोजन भगा दिया, यहाँ से भी भगा दिया, यहाँ पे एम अटैच कर दिया। अब देखो जैसे ही मेटल आके अटैच हुआ, ठीक है, पहले था ये free indicator Solochrome black tea जिसका कलर था ब्लू। अब यहाँ पे क्या हो गया, मेटल अटैच हो गया, तो ये हो गया metal indicator का कॉम्प्लेक्स, ठीक है। ये क्या बन गया, metal indicator का कॉम्प्लेक्स जिसका कलर हो गया रेड वाइन कलर, ठीक है। तो ये किस लिए यूज़ होता है सोलोक्रोम ब्लैक टी, ये यूज़ करते हैं हम use for the determination of metal ion, जैसे calcium, magnesium, zinc, cadmium, barium. तो इनके डिटर्मिनेशन करने में, इन metal ion के डिटर्मिनेशन करने में हम यूज़ लेते हैं इंडिकेटर का, जिसका नाम है Solochrome black tea. I hope आपको पूरा क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब चलते हैं अपन लास्ट एंड फाइनल एग्जाम्पल की तरफ, जिसका नाम है म्यूरेक्साइट। तो देखो जो सेकंड एग्जाम्पल दे रखा है मिसेलेनियस कंपाउंड में, वो एग्जाम्पल है म्यूरेक्साइट, म्यूरेक्साइट इंडिकेटर, ठीक है। ये इंडिकेटर हम इसलिए यूज़ लेते हैं ताकि हम डिटर्मिनेशन कर सके कैल्शियम, कॉपर, कोबाल्ट आयन का, ठीक है। तो murexide indicator it is use for the determination of calcium, copper and cobalt ion. साथ ही साथ जो फ्री म्यूरेक्साइड होता है, मतलब म्यूरेक्साइड इंडिकेटर जो है फ्री है, किसी मेटल से अटैच नहीं है, तो फ्री म्यूरेक्साइड पीएच 12 पे एक कलर देता है, कौन सा, वॉयलेट, ठीक है। तो वॉयलेट कलर मिलता है पीएच 12 पे फ्री म्यूरेक्साइड देता है, ठीक है।
अब देखो, जब ये म्यूरेक्साइड बाउंड हो जाता है, अटैच हो जाता है कैल्शियम आयन से, तो ये येलो कलर देता है, ठीक है, येलो कॉम्प्लेक्स बनाता है। तो metal ion indicator की प्रॉपर्टी भी तो यही होती है कि अगर वो बाउंड रहता है तो अलग कलर देता है, और अगर वो फ्री फॉर्म में होता है तो अलग कलर देता है, हेंस प्रूव्ड, ठीक है। म्यूरेक्साइड आयन एग्जाम्पल हो गया। तो म्यूरेक्साइड आयन के बारे में इतना ही याद रखना है कि ये डिटर्मिनेशन करता है कैल्शियम कॉपर कोबाल्ट आयन का। फ्री म्यूरेक्साइड जो है एट पी एच ट्वेल्व पे वॉयलेट कलर देता है, जबकि म्यूरेक्साइड अगर बाउंड हो जाता है तो वो येलो कलर का कॉम्प्लेक्स बनाता है, अगर म्यूरेक्साइड कैल्शियम आयन से बाउंड हो जाता है तो, ठीक है। तो ये था आज का आपका lecture metal ion indicator and its classification. तो मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, thanks for watching, keep support, thank you. और अगर किसी को पुराना लेक्चर देखना है, ठीक है, complexometric titration का, तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप जाके विजिट कर सकते हैं। Thank you.